आंगनवाडी केंद्रों में बच्चों व गरबवती महिलाओं को दिये जाने वाली राशन को लेकर सवाल खड़े हो गए है मामला सिर्मौर जिला की पता साहिप का है आरोप है कि महिलाओं और बच्चों को जो राशन दिया गया उसमें बड़ी मात्रा में कीडे नितले और अक्सर यहां ऐसा देखने को विलता है पॉंटस साहिप के आंगनवाडी केंद्र भाता वाली के तहट आने वाली कुछ महिलाएं आज जिला मुख्याली नाहन पहुंची और इस दोरान डीसी से मौर को शिकायद सौपकर का रिवाई की मांग की गई महीं उन्होंने आंगनवाडी केंद्र द्वारा वित्रिक किया गया राशन भी डीसी बग मीडिया की प्रतिनिधियों को दिखाया जिसके बाद आंगनवाडी केंद्र में मिलने वाले राशन को लिकर सवाल खड़ी हो गए स्थानिय महिलाओं ने बताय कि गरवती महिलाएं और अंगनवाडी केंद्र में दर्ज बच्चों को जो समान दिया जा रहा है उसमें गुणवता को दर्ज किनार किया जा रहा है और ये राशन किसी भी सूरत में खाने के लिए इस्तिवाल नहीं किया जा सकता क्योंकि इसमें अक्सर कीड़े पाई जाती हैं महिलाओं ने कहा कि सरकार या तो आंगनवाडी केंद्र में राशन दिना बंद करे या गुणवता पुर्ण राशन बच्चों और महिलाओं को दिया जाना चाहिए उन्होंने ये भी आरोप लगाए कि इस राशन खाने के बाद कुछ बच्चे बिमार भी हुई है वही उन्होंने आंगनवाडी केंद्र की संच्रालक पर आरोप लगाई है कि इस बारी में अगर उनसे पूछा जाता है तो उल्टा उनके साथ दुर्विभार किया जाता है इस कि इस बाद पांगा। फैंतर छोडिया और ये इसमे जंडम मौड़ि को श् planner आ नहीं पूर हां जोड़ा निया। मैं आइसेツरू जिसी पातै करते हिवार कावड़ शकार मौंड़ा को शक्रडाज मौड़िया। इव में दोने के लाइक, ठापाः कारी पुला इपते नागते को तिसपर के रता है वाईलाओं के साथ यहां पहुंचे समात सेवी नाथुराम शौहन ने कहां कि आंगन बाडी केंद्र में यदी इस तरीके के राशन की सप्लाई हो रही है तो ये बीहद दुर्भाग पुर्न है इस बारी में उचित का रिवाई होनी चाहिए इस बारी में उठोंने ये आंगन बाडी कारी करता और सम्मन्दित बाभाग के अदिकार्यों से भी बादशीत की मगर कोई भी संतोज शनक जवाब उनसे नहीं मिला उन्होंने सरकार और प्रश्वासन से मामली में तुरंत कार्रिवाई की मांग करी है अगर आप देखें इसनी खतरा वीडियो थीक उसमें वह जो इनको दाल या चने दे रहा तो उसका चिल्का बचाता उसके अंगर तोटल कीड़े और इतने अर्धिक मात्रान कीड़े थे कि हैरान मुह है कि ऐसा राशन कैसे दे सकते हैं ऐसा तो पशू भी निधाते पर सो इनने मुझे वीडियो वेजें कल मुझे वहां मोखे पर जाना पड़ा तल सुबहां पर इनको महिलाओ को लेकर बहुत अधिस सर्क्या में महिला थी तो आपने आपा है जाज रती थी बच्छो लिए हो पर हाले ने खराब है कहना इनका ठीट फिल्कु ठीट कहना है तो मा अधि उससे प्रगनी पड़ता पर यह राशन तो परशु भी निखाएंगे इसमें है कुछ निए कीड़े कीड़े तो आपने बात में में उने खाई कि आपने रहे मदब क्या था यह रहकुछ खिला होगी इनको कीड़े वाला रासन खिला होगे उसके बाद उनकी तो थे खिला रहे हंगे पेंडे प्रल्ष के जिए 이ल कि तो गल्टी का पता कैसे लगा क्या क्योंकि कल की रिपोर्ट में जो मरें क performs कई हु हुआ अगली बात उन्होंने बोली कि अगर तुम लोग बाव में रहे ना तो खाओ कि अगर नहीं तो तुम्हारी करता नहीं कि बरसाथ में इस तरह राशन दो रहाव होता है, तो आसे खरब चनी तो कमस्तों ऐसे बीधिन होते हैं और कोन गोन सा देते, इतना शूत किता की गरवती महिला, बचे बड़े स्वस्तों, छोचोड़े बचन नूनियाल, बड़े स्वस्तों, इससे स्वस्तों होंगे क्या? आरे इससे बड़े तो नहीं, तो ठीक है, ऐसे देदे लो कुछ जहार जूते है, उससे मर जाएंगे, अ पहले सीजन की शांदावर काम्याबी के बाद दूसरे सीजन के ओडिशन जल्दी ही शुरू हो रहे हैं सीनियर जूनियर एज ग्रूप में सोलो, डियोट और ग्रूप डान्स के मुकाबले वेर पैशन मेट्स परिसेशन और टैलिन टेक्स सेंटर स्टेज यह सिरफ एक कंपेटिशन नहीं बलकी स्टैलिब्रेशन हैं हिमाचल की प्रतिभका, ओडिशन, सेमी फाइनल, टीवी राउंड्स, ग्रूमिंग और डान्स बैटल्स का सीधा प्रसारण केवल लाइफ टैम्स टीवी पर रगारं ग्रैंड फेनाली हिमाचल के टॉप 20 डांसिच के साथ मंत्र मुग्द करने वाला ग्रैंड फेनाली जहां हिमाचल के बेस्ट ओ बेस्ट कॉम्पीब करेंगे हिमाचल डांस चेंपिनशिप टाइचल के लिए विजेता को नगत इनाम भी प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए अपने शहर की डांस अकेडमी में समपर्क करें हिमाचल डान्स शेंपिन्शिप के फेस्बुक पेट से आज ही जुड़े और पाई कॉंपटीशन की हर अपडेट त्योहार की इस सुहानी सीजन में गोईल मोटर्स नेटवर्क की सोलन और शिम्रा सिर्प नेक्सा शोरूम में पाई इंडिया की सबसे पसंदिदार कार्णियों पर खास ओफर इगनेस, बिलैनो, फ्रॉंज, जिमनी और वेहन विटारा जैसी श्रांदार कार्णियों को खरीडने का साल का सबसे बहतर वक्त नेक्सा का खास प्लैक एडिशन उपलब्त है, सभी तरह की गार्णियों से एक्स्ट्रेंज और अपग्रेट ओफर भी, तो देर किस बात की, आज ही सोडन या शिम्रा में गोईल मोटर्स की नेक्सा शोरूम में पधारे और पाई, कार खरीदारी का एक कभी ना भूलने व पुपफ